हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनमा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आधी नहीं, आधी सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है और पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहन, एगो जात के धोबिन थी, वो बेचारी पूरा गांव के कपड़ा धोती थी और गांव-गांव में कपड़ा बांटने जाती थी घर घर। लेकिन गुरु भाई बहन, वो जो धोबिन थी वो धोबी थे, उनका भगवान भोलेनाथ में बहुत नेह और लगन था। भगवान भोलेनाथ के भक्त थे, भगवान भोलेनाथ के पूजा करते थे। तो गुरु भाई बहन, जब कपड़ा बेचारी देने गई घर घर, तो एक घर में शिव चर्चा हो रहा था। जब एक घर में शिव चर्चा हो रहा था तो बेचारी कपड़ा ना बांटकर और उस घर में जाकर चर्चा में बैठ गई। चर्चा में बैठकर और चर्चा सुनने लगी। चर्चा सुनने लगी तो चर्चा चर्चा सुनते सुनते बहुत वक्त बीत गया। गुरु भाई बहना बहुत से बहने थे जो कथा कहने लगे चर्चा में। लोग कहते हैं गुरु भाई बहन कि चर्चा में कथा जरूरी होना चाहिए, तीन सूत्रा के मतलब तीन कथा भी होना चाहिए। तो गुरु भाई बहना, बहन जो वहाँ गुरु भाई और बहन थे तो कथा कहने लगे और कथा कहने लगे तो बेचारी धोबी जो थी उसका दिल में स्नेह भरा हुआ था, भगवान के लिए बहुत लालसा था। बोली कि भैया जी, हम तो भगवान के भक्त तनी गो से हैं, लेकिन क्या आप लोग सब मिलके मेरे घर चर्चा करवा दीजिएगा? यदि आप एक दिन चर्चा करवा देते मेरे घर तो भैया हम सबको आभारी बन के एक दिन रह, सब दिन के लिए रह जाते। सारा लोग मिलके बोले उनको कि गुरु बहन, क्या आप मनुष्य नहीं हैं जो आपको हम घर चर्चा नहीं कराएंगे? आखिर क्या कारण है? हम आपके घर अवश्य चर्चा कराएंगे।
आप इतनी बढ़िया गाती हैं, हम तो जानते भी नहीं थे, आपको कहानी भी आता है, आप तो दूसरे को कहानी भी सुनाए और सुने भी, बहुत अच्छा लगा। गुरु भाई बहना बेचारी बोली कि तो ठीक है गुरु भैया बहन, मेरे घर आप सोमवार के दिन आके और चर्चा करवा दीजिएगा, सारा सामान हम घर के में लाएंगे और आप लोग आइएगा ना, गाइएगा बजाइएगा और चर्चा भजन करिएगा, अच्छा लगेगा मेरा घर भी। गुरु भाई बहना सारा लोग के खुशी मिला उस वक्त। लेकिन जब बेचारी धोवन अपना घर आ गई, कपड़ा बांटते बांटते सारा लोग अपने अपने घर गए। रविवार के दिन बेचारी सारा सामग्री लाई और घर घर घूम के बोली कि भैया, गुरु भैया, गुरु बहना, मेरे घर जरूर आइएगा चर्चा करवाने के लिए, और हम चर्चा करवाने जा रहे हैं, आइएगा। और मेरा पति भी गुरु ज्ञान लेंगे, मेरा बेटा भी गुरु ज्ञान लेगा, क्योंकि हम तो बच्चे में भगवान का गुरु ज्ञान ले लिए थे, शिष्य बन गए थे, लेकिन मेरा बेटा और मेरा पति शिष्य नहीं बने हैं, इसलिए आप लोग मेरा घर आकर और चर्चा करवा के और नाम घोषित करवा दीजिएगा, भगवान भोलेनाथ के डायरी में दर्ज कर दीजिएगा। गुरु भाई बहना जब ऐसा बात सारा लोग सुने तो इनकार कोई नहीं किए, लेकिन ग्यारह बजे का टाइम दिया हुआ था और ग्यारह बज गया। बेचारी धोबिन के घर कोई भी नहीं गए। सारा लोग कहते हैं आपस में कि हाँ, इतना धोबिनिया खुद किस्मत है कि हम लोग ब्राह्मण हैं और ब्राह्मण होकर और धोबिन के घर जाएंगे चर्चा करवाने, हम ऊंचे जाती हैं, हम जाएंगे धोबिन के घर चर्चा कराने। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, हम नहीं जा सकते हैं धोबिन के घर चर्चा कराने। गुरु भाई बहन कोई भी लोग उसके घर चर्चा कराने के लिए नहीं पहुंचे। बेचारी भगवान के आसन लगा दी थी, भगवान के भोग लगा दी थी और अकेले अपने बच्चे के साथ, अपने पति के साथ वहां बैठ के और जितना भजन आता था वो भजन कर दी, भगवान के सुमरन कर दी, भगवान से दया मांग ली, भगवान के पास हाजिरी बनाने की भी भजन कर दी, कथा कहानी भी बेचारी कर दी। लेकिन गुरु भाई बहना गांव का लोग एक भी नहीं पहुंचे। जब गांव का लोग नहीं पहुंचे, शाम हो गया, बेचारी दो चार घर दस घर देने गई प्रसादी, लेकिन कोई प्रसादी नहीं लिए। अब ये बेचारी डोमी धोबिन सोचती है कि अरे मेरा प्रसादी का तो अपमान हो जाएगा, अच्छा कोई बात नहीं, हम लोग आपस में बांट के खा लेंगे, जो बचेगा वो क्या करेंगे कि दरवाजा पर गाड़ देंगे और नहीं तो कहीं फेंक देंगे तो भगवान को प्रसादी में लात लग जाएगा। गुरु भाई बहन क्या किया कि घर के आगे वो बेचारी प्रसादी को मिट्टी से ढक दी गड्ढे खोद के, और अपना रसोई बनाने लगी। गुरु भाई बहना, जब सवेरा हो गया तो पूरा गांव में हंगामा हो गया। सारा लोग कहते हैं कि अरे मेरा बेटा का तो बहुत सीरियस बीमार पड़ गया है, अरे मेरा बेटी भी बीमार पड़ गया है, अरे मेरा पत्नी भी बीमार पड़ गया है। पूरा गांव का लोग जितने गुरु भाई गुरु बहना थे, जो गुरु ज्ञान नहीं लिए थे उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा, जो नहीं बोले थे आने के लिए उनका कोई ऐसा प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन जो बोले थे कि अवश्य आएंगे उनका पूरा घर में बेचैन हो गए, सब पूरा व्याकुल होने लगे। अब सारा लोग कहते हैं कि अरे ये सब कैसे हो गया, आखिर हुआ तो क्या हुआ। गुरु भाई बहना पूरी गांव में 3 से 4 घर शांति से थे, बाकी सारा गांव व्याकुल थे। ये जो धोबन थी उसका घर में कुछ भी नहीं हुआ था। गुरु भाई बहन सारा लोग डॉक्टर के यहाँ दिखाते दिखाते परेशान हो गए, लेकिन किसी ने भी वैसा बीमारी ठीक नहीं हुआ। सावन का महीना था, सारा लोग कांवड़ यात्रा में जा रहे थे। इन्होंने बोले उसी रास्ता से गुजर रहे थे, कांवड़ जा रहे थे बाबा धाम जल चढ़ाने के लिए। तो सारा लोग कवरिया भाई से पूछने लगे कि कवरिया भाई आप लोग कांवड़ यात्रा में जा रहे हैं, मेरा गांव में पूरा लोग बीमार हैं, आखिर क्या कारण हो सकता है। लेकिन कोई कांवड़ यात्रा में मनुष्य नहीं थे। लोगों को लगा भगवान भोलेनाथ स्वयं थे, उनका भूत बैताल था, तो सब उसी रास्ते से दिखावे के लिए पार हो रहे थे। तो सारा लोग कहते हैं कि अरे भैया इसमें मेरा क्या कसूर, तूने जो किया होगा वही भरपाई करने के लिए भगवान तुम्हें सजा दिए हैं। सारा लोग कहते हैं कि आखिर क्या हमने किए हैं। कंवरिया ने कहने लगे अरे भैया तू नहीं जानता है, उस धोबिन के यहाँ तूने चर्चा कराने के लिए बोला था, लेकिन चर्चा में किसी ने लोग नहीं गया, इसी कारण भगवान सजा दिए हैं, जा उस धोबिन से माफी मांग। गुरु भाई बहना जो कांवड़ यात्रा में जा रहे थे वो आगे चल के और कहाँ चले गए पता ही नहीं। लेकिन गुरु भाई बहना ये जो सारा लोग थे वो धोबिन के घर आए और बोले अरे धोबिन बहन तू कहाँ गई हो, तू तुमसे माफी मांगते हैं बहन, हम, हम ऐसा नहीं जानते थे, बहन मुझे माफ कर दो। बेचारी धोबिन बोली भैया इसमें हम क्या माफ करेंगे, आखिर क्या जानते हैं भैया, मुझे ऐसी सजा मत दीजिए, मैं तो आपके साथ हूँ और मैं वही कोई सा कोई कोई वैसा कोई कार्य नहीं किया हूँ कि जिसमें आपका वैसे कोई सी तकलीफ पहुँचे। सारा लोग बोले बहन वैसा कोई बात नहीं, लेकिन नहीं आए हैं वही कारण मेरा गांव में पूरा लोग बीमार हैं।
गुरु भाई बहना धोबिन से माफी मांग के और सब लौट आए। लौट आए, लेकिन फिर भी सारा लोग बीमार थे। भगवान भोलेनाथ दो चार के सपने में दिए कि अरे मूर्ख, तूने तो जाके माफी मांगा, लेकिन जो प्रसादी उन्होंने छुपा के रखा है वो प्रसादी कौन खाएगा? तूने तो प्रसादी खाने के डर से उसका घर नहीं गया, तो वो अपमान किया मेरा प्रसादी का। तो ऐसा करो, जाओ और जाकर उससे प्रसादी मांगो। गुरु भाई बहना सवेरा हुआ तो दो चार मिलकर पूरा गांव में इस बात को हल्ला कर दिए। जब हल्ला कर दिए तो ये जो लोग थे सारा लोग उनके घर पहुंच गए। उनके घर पहुंचकर और कहने लगे कि हे धोबिन बहन, जो तुम्हारे पास प्रसादी है, चर्चा वाला भोग लगाई होगी, वो यदि हम लोग का दे देती तो हम लोग कल्याण हो जाते। धोबिन ने बोली, भैया क्या कहूँ, वो प्रसादी तो सचमुच में मेरे पास है, लेकिन भैया मैं जमीन में गाड़ दिया हूँ। अपने बच्चों को कुछ खिलाया, कुछ पति को दिया, कुछ अपने टोला पड़ोसन के दो चार का दिया है, बाकी लोग तो नहीं लिए। अब क्या करें, प्रसादी तो है रखा हुआ। उन्होंने बोले तो ऐसा करो, मुझे दे दो। जब ये बेचारी प्रसादी निकालती है तो जैसे रखी थी वैसी था, निकाल के और लोगों को दे दी कि लीजिए भैया। जो दो चार लोग गए थे उनके दरवाजा पर, वो सारा गांव में बांटे, सारा गांव के लोग प्रसादी खाएं। और प्रसादी खाने के बाद जैसे लगा कि अमृत खा लिए हैं। प्रसादी खा लेने के बाद उनको लगा कि अमृत खा लिए हैं, और अमृत खाते ही सारा बीमारी दूर हो गया। गुरु भाई बहना जब धोबिन के घर धोबिन के हाथों का प्रसादी लोग खाएं तब उनका सुख शांति मिल गया और सब बिल्कुल स्वस्थ हो गए। और जब स्वस्थ हो गए तो सावन का महीना था। धोबिन कहने लगी कि भैया प्रसादी तो खा लिए, लेकिन ऐसा कीजिए कि हम लोग सारा लोग भाई बंधु की तरह गुरु भैया के रिश्ते नाते हम लोग भोलेनाथ के जल चढ़ाने के लिए जाएंगे और जल चढ़ाएंगे। गुरु भाई बहना नीचा से नीचा जाती और ऊंचा से ऊंचा जाति, पूजा पाठ में कोई भेदभाव नहीं लगाना चाहिए। तो वो जो सारा लोग थे जिनका मर्जी था, सब मिलके भगवान भोलेनाथ के जल चढ़ाने के लिए देवघर चले गए, कांवर लेकर और जल भर के और वहां जाके और खुशी खुशी जल चढ़ाएं। जब गुरु भाई बहना जल चढ़ाकर लौटे तो उनका गांव बिल्कुल पहले की तरह भली भांति थी और स्वस्थ लोग हो गए। जिनका बेटा बीमार था, जिनका पत्नी बीमार थी, जिनका बेटी बीमार थी, सारा लोग बिल्कुल स्वस्थ हो गए। और पहले की तरह हो गए और पूरा गांव खुशियां खुशी मनाने लगे। तो गुरु भाई बहना, भगवान भोलेनाथ की पूजा करने से दुखी लोग नहीं होते हैं। तो गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं फेसबुक पे भी हूँ, मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ, मेरा फेसबुक पे फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, मेरा फेसबुक पे भी बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ मिलेगा आप लोग का, आप लोग फेसबुक पर भी जाकर देखिए। धन्यवाद।